नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मौसम समाचारों में। जी हां दोस्तों, बड़ी खबर और ब्रेकिंग न्यूज अपडेट निकल कर आ रही है। अगले 15 दिन में 16 राज्यों में होगी जमकर बारिश। एमपी, बिहार समेत 10 राज्यों में हीट वेव। मानसून के 19 दिन बीते, देश में 33% कम बारिश। जी हां दोस्तों, बड़ी खबर और अपडेट निकल कर आ रही है मानसून को लेकर। दरअसल दोस्तों, मानसून को लेकर एक अच्छी खबर है। मौसम विज्ञान विभाग के मुताबिक अगले पंद्रह दिन में देश के आधे से ज्यादा राज्यों में बारिश होने लगेगी। इसकी शुरुआत कुछ राज्यों में सोमवार से हो गई है। दिल्ली, बिहार, पूर्वी उत्तर प्रदेश, पश्चिमी बंगाल के तटीय इलाकों में बारिश हुई और दिन में बादल भी छाए रहे। मौसम विभाग के मुताबिक अगले 24 घंटे के दौरान असम, उप हिमालय, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, पश्चिम मध्य प्रदेश में मध्यम से भारी बारिश हो सकती है, जहां आज भी असम, मेघालय, सिक्किम और तमिलनाडु में भारी बारिश की आशंका है। दोस्तों, मौसम विज्ञान विभाग के मुताबिक मध्य प्रदेश समेत 10 राज्यों में अगले दो दिन हीटवेव की आशंका है। इन राज्यों में अलर्ट जारी किया गया है। दोस्तों, उत्तर प्रदेश, बिहार, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश, झारखंड, महाराष्ट्र, ओडिशा, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के अलावा कुछ अन्य राज्यों में भी हीट वेव की आशंका है। दिल्ली, मध्य प्रदेश, झारखंड, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल में गंगा तट वाले हिस्से और उत्तर पूर्वी आठ राज्यों में अगले पंद्रह दिनों में तेज और लगातार बारिश होने की आशंका है। वहीं दोस्तों, बिपरजॉय तूफान देश में बारिश की कमी को पूरा कर रहा है। सिर्फ उत्तर पश्चिम भारत में ही कोटे से सैंतीस प्रतिशत ज्यादा बारिश हो चुकी है। बिपरजॉय गुजरात और राजस्थान में बीते चार दिनों में इतनी बारिश करा चुका है कि इससे देश भर में कमजोर मानसून के चलते हुई बारिश की कमी में बीस प्रतिशत की भरपाई हो गई है। आमतौर पर दोस्तों, देश में मानसूनी सीजन एक जून से शुरू होता है, लेकिन इस बार मानसून केरल में आठ दिन देरी से पहुंचा था। इस हिसाब से सीजन के उन्नीस दिन बीत गए हैं, लेकिन मानसून वैसा नहीं बरसा जैसा उसे बरसना चाहिए था। इस सीजन में देश के पूर्वी या उत्तर पूर्वी हिस्सों में इक्कीस प्रतिशत, मध्य भारत में छप्पन प्रतिशत, दक्षिण में इकसठ प्रतिशत कम बारिश हुई, जबकि पूरे देश में यह आंकड़ा तैंतीस प्रतिशत है। वहीं दोस्तों, बात करें बिपरजॉय तूफान की, तो दोस्तों अरब सागर से आए चक्रवाती तूफान बिपरजॉय ने जून में हुई बारिश का एक सौ पाँच साल पुराना रिकॉर्ड तोड़ दिया। इस सीजन में पचास से ज्यादा बांध मानसून से पहले ही झलक गए। चार जिलों में बाढ़ आ गई, इनमें फंसे सैकड़ों लोगों को प्रशासन ने रेस्क्यू कर बचाया, जबकि सात लोगों की जान चली गई। वहीं दोस्तों, मध्य प्रदेश की बात करें तो अरब सागर की खाड़ी से उठे तूफान बिपरजॉय ने गुजरात, राजस्थान में भारी तबाही मचाई। आधे से ज्यादा जिलों में बाढ़ जैसे हालात बने और कई जानें भी गई। वहीं दोस्तों, मध्य प्रदेश में भी इसका असर दिख रहा है। प्रदेश में ग्वालियर, चंबल, भोपाल और उज्जैन में भारी बारिश की चेतावनी दी गई है। वहीं दोस्तों, यूपी की बात करें तो यूपी में भी इस तूफान का असर दिखा। मंगलवार सुबह से ही आगरा और बरेली में बारिश हो रही है। पश्चिमी यूपी के चौदह जिलों में भीषण बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया गया है, जबकि पूर्वांचल के बारह जिलों में हीट वेव का ऑरेंज अलर्ट है। इसके अलावा दोस्तों, बिहार की बात करें तो बिहार मौसम विज्ञान विभाग ने मंगलवार को चौबीस जिलों में बारिश और आकाशीय बिजली को लेकर ऑरेंज अलर्ट जारी किया था। छह जिलों में हीट वेव को लेकर ऑरेंज अलर्ट और तीन जिलों में हीट वेव को लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। इसका असर दोस्तों तूफान का हरियाणा पर भी दिखा है। हरियाणा में भी कई जगह पर बारिश की खबरें आ रही है। तो दोस्तों, यह थे आज के मौसम समाचार। वीडियो आपको कैसी लगी, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर जरूर कीजिए। साथ ही कमेंट करके बताइए कि वीडियो आपको कैसी लगी और आप कौन से राज्य की खबरें प्रमुखता से सुनना चाहते हैं, ताकि आने वाले वीडियोज में हम आपके राज्य की खबरें प्रमुखता से बता सकें।
धन्यवाद। वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।